दिल्ली की वायु गुणवत्ता दिन प्रतिदिन बिगड़ती जा रही है, जिससे शहर में कई इलाकों में घने स्मॉग की परत देखने को मिल रही है। यमुना नदी का प्रदूषण भी चिंताजनक स्तर तक पहुँच गया है, खासकर कालिंदी कुंज क्षेत्र के पास, जहाँ नदी की सतह पर जहरीली झाग की मोटी परत दिखाई दी है। यह झाग मुख्य रूप से रसायनों और औद्योगिक कचरे के कारण बनती है, जो पर्यावरण और मानव स्वास्थ्य के लिए बेहद खतरनाक है। दिल्ली के विभिन्न क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता सूचकांक खतरनाक स्तर तक गिर गया है। एम्स क्षेत्र में एक्यूआई दो तक पहुँच गया है, जिसे खराब श्रेणी में रखा गया है। इस इलाके में स्मॉग की मोटी चादर फैली हुई है, जिससे स्थानीय निवासियों को सांस लेने में कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। अक्षरधाम क्षेत्र में स्थिति और भी गंभीर बन गई है। यहाँ एक्यूआई तीन तक गिर चुका है, जिसे बहुत खराब श्रेणी में वर्गीकृत किया गया है। यहाँ भी घना स्मॉग छाया हुआ है, जो लोगों के स्वास्थ्य पर नकारात्मक असर डाल रहा है। वहीं आईटीओ क्षेत्र में एक्यूआई 226 तक पहुँच गया है, जो खराब श्रेणी में दर्जा किया गया है। यहाँ भी प्रदूषण के कारण स्मॉग की मोटी परत देखने को मिल रही है, जिससे लोग काफी परेशान हो रहे हैं और प्रशासन से समाधान की लगातार मांग भी की जा रही है। इंडिया गेट की बात करें तो इंडिया गेट और उसके आसपास के क्षेत्रों में एक्यूआई दो सौ इक्यावन तक गिर चुका है, जिससे पर्यटकों और स्थानीय लोगों में नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। दिल्ली सरकार और नगर निगम प्रदूषण से निपटने के लिए विभिन्न उपाय कर रहे हैं, जैसे सड़कों पर पानी का छिड़काव, निर्माण कार्यों पर निगरानी और पराली जलाने पर रोक के प्रयास। हालाँकि इन उपायों का असर फिलहाल सीमित नजर आ रहा है और दिल्ली में प्रदूषण की स्थिति लगातार बिगड़ती जा रही है।